हम लुकार सुनेंगे बहुत सुन्दर एक तेरगात सुनें गया ये गाथा बताये हैं हरहन सारी गुत्त बनतेजी अगर वो सीलोवान है तो बहुत आच्ची तरह होस में रहने के लिए निरंतर प्रयास करने वाला है तो अगर वो सीलोवान है तो अच्ची तरह हमेशा होस में रहने के लिए प्रयास करने वाला है तो अपना मन में आने वाले कई प्रकार की विचारों को पालन करकी दिहान भी कर रहा है तो विना विलंब, विना देर होते हुए धरम पे आचरन भी करेगा तो निरंतर भावना में, धियान में रत हो गया तो यानकि भावना में आसकत हो गया तो उनका मन समाध्य है तो एकांत वास में रहने के लिए मन है तो उनको कहता है विक्षु उनको क्या कहता है? विक्षु सीलवान है तु आच्ची तरह होस में रहने के लिए प्रयास करेगा तु मन में आने वाले कई प्रकार की विकारों को पालन करकी दिहान करेगा तु विना देर होते हुए दरम पे आचरन करेगा तो दियान भावना में रत होके रह गया तो मान भी समादिमान है तो एकांत वास में रहने में पसंद है तो उनको ही कहा जाता है पिक्षू जो भोजन करता है वो बिंगा हुआ चीज हो सकता है या सुका चीज हो सकता है सीमा से आ, लिमिट से ज़्यादा नहीं लेता है पेट में जगा भी रख देता है उसी प्रकार बिक्षु जीवन बिताना चाहिए लिमिट में सीमा सहित भोजन लेके रहना चाहिए जोनिस मन सीकार से चार-पांच पिंड को विना काके उस जगा पे पान पीना चाहिए यानि कि पुरा पेट भर ना चाहिए चार-पांच प्रकाता है ना ओयसा जगा चोड़ना चाहिए पान पीने के लिए निर्वान में मन लगाये हुए वीर्यवान बिक्ष को वो बहुत आसान है वो करने से बहुत आसान लग रहा है सरीर का बंद करने का जगा होता है वो बंद करने के लिए अपने लिए चीवर मिल गया तो निर्वान में लगे गुई वीर्यवान बिक्ष को तो अच्चा लगता है दिहान साधना में बैठने के बाद दोनों घुटनी बारिश से नहीं बिंगेगा तो वो एसा कुटिया भी निर्वान में लगे गुई वीर्यवान बिक्ष को बहुत आराम दाये के केसा कुटिया देखिए सारी कुटमांदी बोल है ऐसे बैठता है ना बैठने का दोन गुटनी नहीं बिंगना चाहिए यानि कुटिया कित्रा बड़ा है यहां से लिगे वहां था चोटा कुटिया वह भी केसे बांते लिए कुटिया लेते है जिल बेटने किले, तीन खागडा, खागडा, खागडा डालता है, दीवार में खागडा डाल दिया, बेट गेगा, आज चारे न, जो कोई, सुख वेदना, दुख प्रकार से देखेगा तो, सुख वेदना, दुख जैसा देखेंगे तो, दुख बेदना, तीर जैसा देखेंगे, तीर बटला इसा, मारता है न, तीर जैसा देखेंगे तो, जो दुख राहित है, दुख राहित वेदना पे मौह नहीं होगा तो, वो कैसे इस दुनिया में बंदन हो जायेगा? यान ही सुख वेदना, दुख वेदना, उपेक्षा वेदना में वो नहीं आटकेगा तो दुनिया पे बंदन नहीं होता है सुख वेदना देखना चाहिए दुख जैसा दुख वेदना को देखना चाहिए थीर जैसा उपेक्षा वेदना को देखना चाहिए उपेक्षा वेदना पे मोहित नहीं होगा तो पासेगा नहीं है तो वो दुनिया बंदन नहीं हो सकता है देखिए एक सुन्दर जिसके पास पापी इच्चा हो कम वीर्य हो कम हीन वीर्य हो थोड़ा वीर्य है दारम का जानकार भी नहीं है जिनके पास आदर गावरो साथ कार भी नहीं है उनके साथ मेरा संगत कभी ना हो उनके साथ संगत करने के कारण दुनिया को क्या फाइदा होगा कुछ कल्यान नहीं है मगर जो कोई बहूत धर्म की जानकार जिसके पास है तो ग्यान भी है तो सीलवान है तो समाधिवान मन है तो मन सांत करने के लिए प्रयास करने वाला है तो वो उत्तम महापुरुष मेरा सीर पर बैविराजमान वो किन किन को बोर रहे हैं? जो बहुत धर्म जानते हैं ग्यान भी है ग्यान मतलब योनिसमान से कारकरता है सीलवान है और दियान करके मन भी समाधिवें लाया है मन को सांत करने के लिए निरांतर प्यास करते रहता है वो उत्तम पुर्ष मेरा सीर पर कौन वताएं? हमेशा मित्यत संकलपना में रहते हुए काम संकलप 來 हमें 5 काम के बारे में सोच औना व्या पाद वितरक या नराज के बारे में मनम्ख्यर्ट रहना विहणसा वितरक दूस्तरों को परेशान दिलान की बारे में मनन करते रहना ये मित्या संकल्पना ये मित्या संकल्पना में रहके मित्या संकल्पना में ही साथ कर जंगली जान और जैसा रहने वाले ब्याक्ति को ये सान सारी दुख खतम करने वाले अमरित निर्वान चुट जाता है उसी आदमी से किस से हमेशा गलत संकल पना में रहा गया तो काम और व्यापाद विहिंसा उसी में ही सट गया तो जंगली जानो जैसा उसी प्रकार रहेंगे तो जंगली जानो नो उतला जंगली जानो और एकदम जो मान में आता हो करती रहता है एकदम सुधरा नहीं तोड़ा थे वो उन से निर्वान की रास्ता चुट जाता है लेकिन जो कोई मित्या संकल्प को हटा कि अलग अलग प्रकार की चीज मनन नहीं करके रहे गया तो जो मन में आता है सोच करे रहता है कोई डात लिया उसके बारे मन अच्छा बोल उसके बारे मन कोई जो मन में आता है मन करते रहे गया तो मन नहीं करेगा तो प्रपांच रहित प्रपांच मतला प्रपांच रहित रहित मतला प्रपंच मतला मन में आता है उसको मणन प्रपंच करने जादा प्रपंच वाले दियां नहीं कर सकते हैं मन रहता है मनों लोक में, मन की दुनिया में रहते हैं, यानि की ऐसे ऐसे, ऐसे कहीं जाकर किता पढ़ना तुल किता पढ़ फिर ऐसे, अपने आप हो जाते हैं, फिर सोच करें, बहुत मजा रहा है, प्रपंच, समादी में बहुत मन मुश्किल लिलाना, प्रपंच नहीं है तो, समत एवां विपस्तना में रत हुए रह गया तो, उनको सांसारिक दुख खतम करने वाले अमरित निर्वान मिल जाता है, गाउं में, या आस्रम में, या नीच जगा पे, या तो फिर पहाडों में, किसी भी जगर, अगर अरहंत लोग विराजमान है तो, वो धर्ती बहुत थी सुन्दर है, क्लेश गंदगी में, पंचकाम संपत्य में सटेग हुए, रत हुए, कामी जनता लोग, पंचकामी में सटेग हुए, कामी जनता लोग, आस्रम, सेनासन, आरण्य में पसंद नहीं करते हैं, कौन नहीं पसंद करते हैं, आस्रम मंदिरों में, मंदिरों जन्गल हैं, सांत रहते हैं, पंचकाम में रहने हैं, आप लोग पसंद करते हैं, नहीं करते हैं, लेकिन जो लोग पंचकाम को खोजता नहीं है, वो ऐसा वीतरा आगे मुनी लोगों को, वो आश्रम बहुत ही वे लोग उसी जगह पे बहुत पसंद भी करते हैं खाजाना निकाल की दिखाना जैसा कुछ भी गल्ती देख लिया तो उस गल्ती को दिखाने वाले थाथा गल्ती पर डाटने वाले ग्यानी लोगों के साथ संगत करना चाहिए कौन किस के सांसांगत करना जाए मतला अब रिठेर से खाजान अराभ से बटे दिखर हो जाए बहुत महेंगी खाजाने को निकाल कर दिखाने वाली बैक्ति जैसा किसे दिखाता है खाजाना अरे लो खाजाना ले लो ऐसे दिखाता है यह जाना यह इतना संपत्ति वापकी एसे किरी पूरा ध्यान देख बताता है वो ऐसा थोड़ से गल्थी देख ले तुरंद बताता है आप इसा गल्थी करते है आप रिबहुत पस्ता न पड़ेगा जानते हैं जिसा चोटा-चोटा गलती से बड़ा-बड़ा बहुत कुछ होता है एसे करें कि बहुत समझाता है न वही और उसी गलती को डाटने वाले ग्यानी लोगों, ग्यानी उत्तम लोगों के साथ संगत करने से सिर्फ फायदा होता है, कभी गाटा नहीं होता है करना चाहिए आओ आतमसा अचन देना चाहिए उपदेश देना चाहिए अनुसासना भी करना चाहिए और गंदगी से अपना मन को बचाना भी चाहिए वो ब्याक्ति साथ पुरुस लोगों को बहुत प्रिय होता है असाप पुरुस लोगों को प्रिय नहीए उस दिन धर्म की आँखे वाले थतागत भगवान बुद्ध और किसी को प्रोचन दे रहे थे दूसरा किसी को प्रोचन दे रहे थे थतागत की उपदेश का मतलब समझने के नि मैं भी दिहान से उस ज्ञान को सुन रहे थे मेरा वो द्धर्म की सुनना हाल तो नहीं हुआ सारे आस्ट्रों को कतम करके सभी दुख से मुक्त होने का बहागे मुझे भी मिला इसका मतलब सूख रखातर एक गुफा है गराजगिरी में उस गुफा में कि इनको तो बगवान बुख प्रोचन दे रहे थे सारे पुद्वान बगवान पुद्वा हवा होक रहे हैं तो हवा होकती होकती उस प्रोचन पी दिहान लगा की योनिसमानस कर कर रहा था उस समय आवहात्य प्रात्य की आस्या रहे ना देखिए एक बार हम पुब्वे निवासान उसति ज्ञान को कभी खोज के नहीं रहा पिछर जरम देखने रहे हम दिब्व चक्शु को प्रात करने के बारे में भी नहीं खोजा थाथा दुसरों के मन को देखने के लिए भी मेरा मन को इच्छा नहीं ता रिद्धि सिद्धि पाने का मान भी मेरा पास नहीं था चुतु पुपात ग्यान पाने के बारे में दीबशोत ग्यान को पाने के बारे मुझे कोई जरूरत है नहीं था इसको अधरा क्या जरूरत था राग देत उमोग मिटाना वारतमाद में बहुत सा लोग दिहान करते करें सोचता है ना मन समाधी में आ गया तो पहला दियान दूसरी दियान नहीं हमको व्यासना नहीं जाने कि मुखा गया तो एक टाइम आ जाए है पास को तो बन गया तो देखें अरहां सार भी तो बन देखें तो यह सा कोई आशा नहीं है बाह को सीर को मुंड करके चीवर पहन कर पेड़ों की नीचे जाके दियान करते हैं कौन प्रज्ञासे परिपूर्ण आरहां उपतिस्व बनते जी तता कर भगवान बुदी श्रावक वो बिक्षु दियान में आ गया है उसको कहता है आरे आरे चुप आरे मौन आरे मौन मतला चीवर पहन के दियान करते रहता है वो है उपतिस्व बनते जी उपतिस्व बनते जी कौन नहीं सारगुत बनते जी ही होता है अच्छा से जमीन को पकड़की रहने वाले पात्थर का पारवत हिलेगा नहीं थे वैसे ही है मोह को जो कतम किया है वो बिक्षु विना हिलकर रहता है पारवत जैसा एसे हैं तो हम लोगों को तांग करने में चीज़ क्या है मोह जिसके पास क्लेश नहीं है गंदगी नहीं है वो ब्यक्ति हमेशा पवित्रता को कोज की रहता है बाल के किनारे में लटके हुए चोटा चीज जैसा इतना चोटा गल्ती भी बहुत बड़ा बादल जैसा हमको दिखाई देता है मृत्य के बारे मुझे कोई पसंदा भी नहीं है जीवन बिताने के बारे में भी मेरा कोई इच्चा नहीं है अच्चा से होस में रहके अच्चा प्रग्णा से हम इस सरीर को चोड़ देंगे मृत्य के बारे मुझे कोई पसंद इच्चा नहीं है जीवन के बारे में मुझे कोई इच्चा नहीं है महीने महीने का सेलरी इंतजार करने वाले ब्यक्ती जैसा मैं भी भारी निर्वान को इंतजार करके रहता हूँ आगे थता पीछे हर तरह सिर्फ मृत्यू ही दिखाई देता है विना मृत्यू नहीं, सिर्फ मृत्यू दिखाई देता है आगे पीछे इसले सिर्फ आरेश्टांगिक मार्ग ही प्रयास करना चाहिए आप लुग कभी नस्ट ना हो ये उत्त मौका आप अपने हाथों से चुटने मत दिजी अपने जीवन धरम से सुरक्षा कर लिजी जैसे में आंदर एवां बाहर अच्चा से सुरक्षा किया हुआ नगर जैसा शहर जैसा है ये उत्त मौका चुटने मत दिजी ये उत्त मौका जिसका हाथों से चुट किया है वो सारे के सारे लोग नरक में जनम लेकर दुख भोग रहे हैं उपशान्त होना चाहिए गलती से बचना चाहिए कैसे? योणिसों अनिसिकार करना चाहिए एक गुंदा भी गमांड नहीं होना चाहिए वो बिक्ष को पाप साप हटा सकता है कैसे पाप को हटा सकता है पाका हुआ पात्ता हवा से हटाना जेसा पाप को हटा जेसा पाका हुआ पात्ता हवा से हटाना जेसा पाका हुआ पात्ता हवा से हटाना जेसा प्रसन मान से, अचांचल मान से, उत्तम गुंधरम वाले ये विक्ष को सारे दुख कतम कर सकता है। कोई-कोई ग्रहास्त लोगों के बार में थाता कोई-कोई जो चीवर पहनों के बार विश्वास नहीं करना चाहिए। वे लोगों कोई-कोई समय में अच्चा है, ओर कोई समय में बुरा है। पंच काम की इच्चा, गुस्चा, निंद, आल्ची, मन का पच्तान तता भटकन, सक्त यानि कि पंच निवरना है। ये पांच कारण हर एक व्यक्ति कम्मान को खतम कर देता है लेकिन अप्रमादी होते वे धर्म की रास्ता पे आचरन करने वाले अप्रमादी होते वे धर्म की रास्ता पे जाएगा तो जाकर के समादी पालिया तो वो समाधि, साथकार सम्मान और असाथकार निंदा बदनाम के सामने हिलता नहीं है, समाधि है तो हमेशा द्यान करने वाले, बहुत चोटा चोडा, बहुत चोटा चोटा महिन महिन चीज को अपना द्रिष्टी से मानन करके समझने वाले, बिना बंधन के, जो है उनको कहता है, उसी भिक्षु को कहता है साथ पुरुश महासाग, धरती, काईलाश, परवत, तता इहावा, ये कुछ भी, तता अगत भगवान बुद्ध ने जो दिखाया उस्तम निर्वान की मार्ग, उसके लुदाहर नहीं बना सकता है महाग्यान वाले, समाधि मन वाले, तता अगत भगवान बुद्धिक धर्म चक्र, उसी प्रकार ही चलाने वाले, अरहां सार्गुत बहती जी, धरती जेसा है, खान जेसा है, आग जेसा है, कोई भी चीज़ पे आसक्त भी नहीं होता है, ग्रिना भी नहीं होता है प्राग्ञा पारमिता शामपूर्ण हो गया महाबुद्द्रिमान होसमे रहते ही मन सांत हो गया है वो विक्षू हमेशा आचरन करता है कुछ भी नहीं जानने वाले व्याक्ति जैसा कुछ नहीं जानते हुब ये एसा आचरन करता है कौन प्राज्या आगे था पढ़ा दिया है बहुत बड़ा भूद्धी भी है हमेशा होस में रहता है मान भी ठानदा हो गया वैसा विक्षू वैसा विक्षू रहता है कैसे? अन पड़ जैसा आग्यान जैसा मैं भी इसका बता है एक के साथ संगत किया तो Maha Brhamman Jee की समानी अगर दोगों के साथ रह गया तो देवताउं जैसा है तीन साथ रह गया तो जाओं जैसा उसे ज़्याद हो गया तो जगड़ा है मैं भी नतागत बागवान बुद्ध जी को गाउरों से संगत किया मैं भी पुद्द सासन को संपूर्ण किया क्लेश गंदगी का बहार हटा दिया सारे भवबंदन को तोड़ दिया आप भी विना देर होते हुए आरे स्टांग एक मार्ग में ही जाए मैं मुझे सिर्फ यही कहना है और कुछ नहीं सारे भवसे मुख्थ होने के बाद मैं आभी परनीर्वान होने के लिए को इंतजर कर रहा हूं यह आरहां सारे बतवार के लिए